से चलाया जा रहा है। लेकिन हमारी सरकार की प्राथमिकता है कि हम पूरी पारदर्शिता के साथ मरने की संख्या, टेस्टिंग की संख्या, लोग सुरक्षित हो रहे हैं उनकी संख्या, राज्य की जनता को, देश की जनता को हम बताएं। और ये हमारे लिए भी सही है। जब तक हमें सही आंकड़ा नहीं मिलेगा, हम सही लक्ष्य और सही रास्ते ढूंढने ढूंढ पाने में हम नाकाम हो सकते हैं, हमें धोखा हो सकता है। और आज यही वजह है कि आज हम लोगों ने दूसरी वेव में अपने आप को मजबूती से खड़ा करते हुए तीसरी वेव की तैयारी शुरू कर दी है, जो मुझे लगता है देश में शायद Jharkhand प्रदेश एक पहला राज्य होगा जहां इस पर अपना पहला कदम आगे उठा चुका है। हमारे पास सीमित संसाधन हैं, हमारे पास सीमित डॉक्टर हैं, हमारे पास सीमित नर्सेज हैं, पैरामेडिक्स हैं। हमको इन लोगों का सहयोग के साथ हमें इस राज्य को आज इस संक्रमण से बचाना है। आज इसीलिए कल इसीलिए हम लोगों ने पूरे देश के पैमाने में बड़े डॉक्टरों के साथ एक वेबिनार किया। लगभग एक हजार डॉक्टर इसमें हमारे साथ जुड़े। सब लोगों ने अपनी राय सुझावें दी हैं। कई लोगों को और जोड़ने, कई लोगों को और बोल विचार लेने की आवश्यकता थी, समय के अभाव में हम लोग नहीं ले पाए। फिर भी हम लोग चारों तरफ दिन और रात हमारी प्रशासनिक व्यवस्थाएं, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं, हमारे हेल्थ कर्मी दिन रात चीजों पर लगे हैं। और आप सब लोगों का कुछ जो बातें आई हैं कि लॉकडाउन को बढ़ाए जाने पर, निश्चित रूप से आप लोगों की राय जो आप सभी लोगों ने दिया है, इस पर मौजूदा हालात को ध्यान पर रखकर निर्णय लिया जाएगा। ई पास को और बेहतर करने का कार्य आगे बढ़ चुका है। आंगनबाड़ी तक में जो हमारी किट वगैरह पहुंचाने की बात थी, वो निश्चित रूप से अभी वो अंडर प्रोसेस है, वो भी कल से पहुंचने की स्थिति पर आएंगे। हमारे रामेश्वर उरांव जी ने दुकानों को बंद होने के वजह से कफन की कमी आ रही है। बन्ना गुप्ता साहब ने भी इस बात को कहा है। मैं और हम सब मिलकर आज ये निर्णय लेते हैं कि राज्य में किसी को भी कफन खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सभी लोगों को कफन मुफ्त दिया जाएगा, इसका निर्णय लिया जाता है। और वैक्सीन को लेकर थोड़ी चिंताएं हैं। वैक्सीन की उपलब्धता हमारे पास जो राज्य सरकार अब के कंधों से कंधों पर जो भार है, वो वैक्सीन हम अब जो मंगा रहे हैं, वैक्सीन की उपलब्धता की वजह से हमारे पास मात्र दो या तीन दिन के हमारे पास वैक्सीन की उपलब्धता है। उसके बाद हमारे पास वैक्सीन खत्म हो जाएगा। हम लोगों ने वैक्सीन का आवेदन दे रखा है और अभी वैक्सीन की उपलब्धता नहीं हो पाई है। पैंतालीस साल से ऊपर के लोगों को जो वैक्सीन भारत सरकार लगाने जा रही है, वो हमारे पास हफ्ता से दस दिन तक का ही हमारे पास रिजर्व है, वो भी हफ्ते दिनों के बाद बंद हो जाएगा। और चूंकि वैक्सीन को लेकर पूरे देश में जो चर्चा है वो किसी से छुपा नहीं है, किस तरीके से मिसमैनेजमेंट हो रहा है ये भी किसी से छुपा नहीं है। इस वजह से इस विषय पर मैं बहुत ज्यादा चर्चा करने की जरूरत नहीं समझता हूं। हमारी प्रयास है कि हम अधिक से अधिक किसी तरीके से वैक्सीन की उपलब्धता सुनिश्चित करें। आज से तीस दिन पैंतीस दिन पहले जो राज्य की स्थिति थी, आप सब लोगों को मालूम है कि पूरा शहर एम्बुलेंस के सायरनों से गूंजता था। अभी आप खुद महसूस करते होंगे कि शहरों में कोई आज के दिन में यदा कदा एम्बुलेंस की आवाजें सुनाई देती है। और चूंकि शहरों में बड़े अस्पताल हैं, लोगों का शहर में आना और इलाज कराना प्राथमिकता होने के वजह से हम लोगों ने शहर को प्राथमिकता के आधार पर लेते हुए अपने संसाधनों के आधार पर शहरों को बहुत हद तक शांत करने में हम लोग कामयाब हुए हैं। अब हमारा पूरा फोकस ग्रामीण क्षेत्रों पर है और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए हमने आज ही से एक कार्यक्रम हम लोग प्रारंभ करने जा रहे हैं, जो वो कल से ग्रामीण क्षेत्रों में सक्रिय हो जाएंगे। और इसके लिए हम लोगों ने ग्राम स्तर का सर्वे और जांच प्रोटोकॉल का एक सिस्टम भी बनाया है, और जिसमें हमारे जो लोगों का टीम रहेगा, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, मुखिया और हम लोगों के नर्सेस, ये इन सभी लोगों को हम लोगों ने इसमें शामिल किया है। जो कुछ दल गांव-गांव, घर-घर जाकर के लोगों की जांच करेंगे और पंचायत स्तर पर एक स्टेटिक्स, एक मतलब एक सेंटर बनाया जा रहा है जहां पर ऑक्सीजन और टेस्टिंग किट की उपलब्धता होगी। ग्रामीण क्षेत्र में जो हमारे सर्वे करने वाले टीम जाएंगे, जिनको लगेगा कि कोई कोरोना पॉजिटिव है, उनके सिम्टम्स है, तो पंचायत स्तर के सेंटर में उनको पहुंचाया जाएगा, जहां उनका टेस्ट किया जाएगा और टेस्ट के अनुरूप उनको सेंटर में रखा जाएगा या फिर जिला भेजा जाएगा, ये निर्णय लिया जाएगा। और जो साधारण सर्दी खांसी बुखार है, उन सभी का किट हम लोगों ने ये निर्णय लिया है कि राज्य के हर दूसरे घर में हम लोग ये कोविड किट पहुंचाने की चीजों को सुनिश्चित करने का निर्णय लिया जा रहा है, ताकि दवा की उपलब्धता हर एक दूसरे घर में सुनिश्चित की जा सके और लोग साधारण बीमारी जो सर्दी खांसी बुखार है इससे ठीक हो पाए। वो इसलिए भी जरूरी है कि वैक्सीनेशन का जो काम है और वैक्सीनेशन जो हमें कराना है, हम उन्हीं व्यक्ति को करा सकते हैं जो व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ हो। अगर किसी तरीके से कोई बीमार हो, कोविड ना होते हुए भी सर्दी खांसी का भी बुखार हो, तो उसको हम ये वैक्सीन नहीं लगा सकते, नहीं तो हो सकता है कि इसका साइड इफेक्ट हो सकता है। इसलिए इससे पहले हमें हर व्यक्ति को पहले सुरक्षित करना है और इसके लिए उन तक हमारा मेडिसिन, उन तक हमारी जांच दल को पहुंचना आवश्यक है। हर प्रखंड स्तर पर दो एम्बुलेंस की व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं। हर पंचायत में ऑक्सीजन युक्त बेड की ऑक्सीजन उपलब्ध करा रहे हैं, टेस्टिंग किट उपलब्ध करा रहे हैं, मेडिसिन किट उपलब्ध करा रहे हैं। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के माध्यम से हर दूसरे घर में मेडिकल किट उपलब्ध कराने का हम लोगों ने प्रोग्राम तय किया है। मुखिया इसमें शामिल होंगे हमारे जनप्रतिनिधि के रूप में, और जो हमारे पारंपरिक व्यवस्था मानकी मुंडा माझी परगनेत हैं, मुखिया हैं, इनको प्राथमिकता के आधार पर वैक्सीन लगाने का भी निर्णय हम लोगों ने लिया हुआ है। हम लोगों ने वहां पर जो भी ग्राम स्तर पे जो हमारे जनप्रतिनिधि हैं और सामाजिक अगुआ लोग हैं, इनको हम लोग वैक्सीन लगाने जा रहे हैं। इसलिए मैं जो एक आपको स्लाइड दिखाना चाहता हूं, इसको भी आप लोग ध्यान से देखें, अपना मोबाइल से इसको फोटो भी खींच सकते हैं कि जो ग्राम स्तर पर सर्वे और जांच प्रोटोकॉल हम लोग बनाने जा रहे हैं वो किस तरीके से काम करेगा और कैसे कैसे इसका एस ओ पी बना एक हम लोगों ने तैयार किया है। इसको दिखाया जाए जरा सा, आप लोग देखें, हो सकता है कि इतना जल्दी नहीं पढ़ पाए, मोबाइल से इसका फोटो खींच करके उसको आप लोग आराम से देख सकते हैं। नहीं, और सभी लोगों को इसकी कॉपी भी व्हाट्सएप के माध्यम
आ, हमारे लिए अभी भी चिंता का विषय हमारे राज्य में जो कोविड नाइन्टीन से कुल मृत्यु और मृत्यु दर की स्थिति है वो है। आ, जब कोविड नाइन्टीन के प्रारंभिक चरण में आ, हमारे यहाँ मृत्यु दर केवल ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट था, जो
रो, रोटेट कर दो, हाँ थोड़ा जूम आउट कर दो, जूम आउट करो, जूम, वो लोग तो अपना जूम कर लेगा। हाँ हाँ नहीं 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 पहले ये ऐसे ऐसे ये, नहीं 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 फोटो नहीं खींच पाएगा ना, अलग अलग खींचना पड़ेगा उसको, दो तीन फोटो खींचना पड़ेगा। हाँ लैंडस्केप में, हाँ ये कर देंगे। से लोगों को कहाँ कहाँ जांच होगा, कैसे रखा जाएगा, ये पूरा पंचायत से लेके जिला स्तर से लेकर के जिला स्तर तक का ये हम लोगों ने किया है। और इसमें सभी लोगों को हम लोगों ने ए एन एम वगैरह भी इसमें शामिल हैं। और विगत हफ्ते दिन से इन सभी लोगों का प्रशिक्षण कराया जा रहा है, पूरा सघन इनका ट्रेनिंग की जा रही है और इनका सहयोग से हम लोग, और ये लगभग कितने दिनों तक का ड्राइव है? दस दिन का ये ड्राइव है। दस दिनों में हम पूरे राज्य के ग्रामीण क्षेत्र के हर एक घर में पहुंचकर पूरी राज्य की वास्तविक स्थिति जानने की कोशिश में हम लोग हैं। और ये दस दिनों के बाद हम लोग नए कहाँ किन क्षेत्रों में क्या करना है, कैसे हमको आगे कार्य योजना बनाना है, ये हम सुनिश्चित करेंगे। वापस आइए।
कि कॉन्स्टेंटली बढ़ते हुए दो पॉइंट दो परसेंट तक पहुंचा। और अभी हालांकि अगर हम देखें तो छब्बीस अप्रैल से नौ मई के अंतराल में अठारह सौ बासठ और उसके बाद से फिर दस मई से बाईस मई के अंतराल में मात्र नौ सौ अड़तालीस कोविड नाइन्टीन से मृत्यु के मामले आए हैं।
कम से कम बीस हजार लोग प्रतिदिन हमारे राज्य में ट्रेन के द्वारा आ रहे हैं और मुझे लगता है कि बीस हजार व्यक्ति को एक साथ ये कैटर करना एक एक हर दिन थोड़ा हमारी जो ताकत है उसको इसमें जाया करना सही नहीं होगा। इसलिए हम लोगों ने ग्रामीण स्तर तक में इसको ये करने का टेस्टिंग करने का ये निर्णय लिया है। और इसके अलावा हमारे राज्य में बत्तीस को लगभग चार करोड़ वैक्सीन की आवश्यकता है और उसके विरुद्ध में हमें लगभग चालीस लाख चालीस लाख हमें अभी तक वैक्सीन प्राप्त हुए हैं, जो निश्चित रूप से काफी हमारे लिए चिंता का विषय है। और अभी हम लोग इंपोर्ट करने का भी हम लोगों ने निर्णय लिया है वैक्सीन का, ताकि हम लोग जल्द से अपने लोगों को वैक्सीन लगा पाएं। और इसके अलावा बहुत सारी छोटी बड़ी चीजें हैं जो आपके क्षेत्र के इर्द गिर्द आप लोगों की जानकारी में आती है और मैं समझता हूं कि बहुत सारी बातें जो हमारे कानों तक नहीं पहुंचती है, मैं आप लोगों से, सभी लोगों से आग्रह करूंगा कि हम एक अभी आप लोगों को मेल आईडी अभी स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा, इसको आप लोग जरूर नोट करें और अपने क्षेत्र की जो विशेष समस्याएं हैं, सब जगह अलग अलग भौगोलिक स्थिति होने की वजह से कुछ समस्याएं बहुत विचित्र होती हैं और उनको ध्यान में ना रखा जाए हो तो हो सकता है कि आज के दिन में वो हमारे लिए बहुत मुसीबत का कारण बनेगा। इसलिए आप लोग उस मेल आईडी पर हमें तुरंत इसकी जानकारी उपलब्ध कराएं जो तुरंत हमारे टेबल पर होगा और उस पर हम लोग आगे निर्णय लेंगे। कृपया वो मेल आईडी दिखाई जाए।
लेकिन जो फैटेलिटी रेट है हमारी वो कांस्टेंट है अभी भी दो पॉइंट दो परसेंट पे, जो कि ये बताती है कि हमारे यहाँ जिस अनुपात में पॉजिटिव केसेस के संख्या में कमी आई है उस अनुपात में हमारे यहाँ कोविड नाइन्टीन से मृत्यु की संख्या में कमी नहीं आई है। लेकिन जो ट्रेंड है उससे ये स्पष्ट होता है कि आने वाले दो हफ्तों में ये स्थिति भी स्टेबलाइज हो जाएगी। Next please. इसी प्रकार से किस प्रकार से ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड की संख्या को
चलिए, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने इसको नोट कर लिया होगा। बैक आ जाए
इंक्रीज किया गया है। हम लोग देख सकते हैं कि एक अप्रैल को हमारे यहाँ ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड की संख्या केवल दो हज़ार चार सौ बयालीस थी, जो बढ़ के तेईस मई की तिथि में तेरह हज़ार तीन सौ उनचालीस तक पहुंची है और कांस्टेंट
कि हम लोगों ने राज्य के सभी जिला अस्पतालों को ऑक्सीजन युक्त अस्पताल बनाने का निर्णय लिया है और अनुमंडल स्तर के जो अस्पताल हैं उनको पहली प्राथमिकता के आधार पर ऑक्सीजन की उपलब्धता हम सुनिश्चित कर लेंगे तो स्वाभाविक रूप से हम वहां पर आई सी you bed का भी हम उपलब्धता सुनिश्चित कर पाएंगे। और जैसे जैसे स्वास्थ्य व्यवस्था में हमारे पास मैन पावर की कम, कमी को हम दूर करेंगे, वैसे वैसे हम अपने स्वास्थ्य सुविधाओं को भी हम अपने जिला स्तर पर उपलब्ध करा पाएंगे। हमारे इस जंग में हमारे आयुष के जो हमारे साथी हैं उन वो लोग भी लगे हुए हैं और वो लोग भी अपनी स्तर पर राज्यों में लोग घूम रहे हैं और दवा की उपलब्धता वो भी सुनिश्चित कर रहे हैं। तो इसलिए मुझे लगता है कि आप सब लोगों को आज के दिन में जो एक बदलाव पैंतीस दिनों में देखने को मिला है, मुझे लगता है कि हम मुझे भी थोड़ी सी चिंता थी कि हम लोग भी अब इतने कम ए, हमारे सामने इतनी बड़ी जो एक मुसीबत खड़ी है, इसको हम लोग कैसे दूर करेंगे। तो इसलिए आज के पैंतीस दिन तक के इस दौर में एक सुखद अनुभव और एक हम लोगों के लिए एक ऊर्जावर्धक समय कहा जा सकता है और हमारे लिए, आप सबके लिए, राजवासियों के लिए एक मोरल, हम लोग को एक ताकत मिलती है कि हम लोग इस जंग को निश्चित रूप से जीत जीतेंगे। और अभी हर पल को ध्यान में रखते हुए आगे के निर्णय लिए ले, लिया जाएगा। और आप लोगों का समय समय पर सुझाव के लिए निश्चित रूप से बहुत बहुत आप लोगों का आप लोगों के लिए हम हमारे लिए एक ये वो सभी सुझाव बहुत महत्वपूर्ण होंगे। आप कृपया हमें भी समय समय पर वास्तविक स्थिति से अवगत कराएं अपने क्षेत्रों का। आज इन्हीं बातों के साथ, हाँ, कुछ चीजें बादल जी का विषय है, अभी चक्रवात आने वाला है और
सर एक सुझाव देना चाह रहे थे।
हाँ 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 बताइए।
सर हमारे एक था सर, हमारे दिमाग की उपज थी कि जो यहाँ हमारे राज्य में जो भी औद्योगिक घराने हैं या बड़े उद्योगपति हैं और और केंद्रीय उपक्रम है जो हमारे राज्य में खनन का काम करते हैं और तरह की विभिन्न तरह की व्यापारिक गतिविधियां चलाते हैं। हमारे चार सौ कुछ साढ़े चार सौ के लगभग प्रखंड हैं। सी एस आर के तहत हो या एक समाज सेवा के तहत हो, अगर सभी प्रखंडों में एक परमानेंट नहीं ऐसा मतलब एक टेम्पररी स्ट्रक्चर वहां बनाया जाए जिसमें सभी सुविधा उपलब्ध हो सभी प्रखंडों में, और उनके द्वारा ही चिकित्सक और पैरामेडिकल कर्मी और नर्सेस मुहैया कराए।
माननीय मंत्री माननीय मंत्री जी माननीय मंत्री जी इस विषय पर हमारी पूरी चिंताएं हैं।
जी
हमारी जो उद्योग घराने हैं वो हमें किस तरीके से सपोर्ट करें और क्या, क्या हम कर सकते हैं राज्य के लिए बेहतर स्वास्थ्य में।
जी जी
हम अभी जो हमें सीख मिली है, जो हमें इस बार जो हमें चुनौती मिली है, इस चुनौती से हमें सीख लेने की आवश्यकता है। मैं आज के दिन में टेम्प्रोरी व्यवस्था नहीं बल्कि एक परमानेंट व्यवस्था की सोच पर हूं, ताकि हम आज नहीं भविष्य के आने वाली पीढ़ी और लंबे समय तक स्वास्थ्य सेवा को लेकर के Jharkhand को अब किसी के सामने खड़े होने की आवश्यकता नहीं पड़े। हम इस दिशा पे काम कर रहे हैं और इसके लिए हम कई कार्य योजना पर आगे बढ़ रहे हैं कि जिसको हम लोग आने वाले समय में अपने राज्य के लोगों को स्वास्थ्य लाभ दे पाएंगे। नहीं तो यहाँ बहुत सारी बातें जर्मन हैंगर के माध्यम से कई राज्य आनन फानन में जहां तहां कहीं पाँच सौ, कहीं दो सौ, तीन सौ, चार सौ बेड बना रहे हैं और मुझे लगता है कि एक महीने दो महीने के बाद वो कूड़े में चला जाएगा, कोई उसका उपयोगिता नहीं रहेगी। और हम हमारे पास बहुत सारे स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बनाए गए अस्पतालें हैं जो चल नहीं रहे हैं, टूटने की कगार पर हैं। कई सरकारी बिल्डिंगें जो और भी विभागों ने बना रखी है, उन सभी का मैपिंग किया जा रहा है और कैसे हम इसको एक सर्किट के रूप में डेवलप करें राज्य में, हेल्थ सर्किट को, ये हमारी कार्य योजना है। और इसके लिए हम एक अलग से उस पर मेरा चिंतन मंथन हम कर रहे हैं। और ये जो झटका हमें लगा है और शायद ये झट झटके से हम निकल रहे हैं। ये हमारी इस राज्य की एक आंतरिक शक्ति है जो हमें बचा रही है, अन्यथा शायद हम लोग कहीं के नहीं रहते। इसके लिए हमें बिल्कुल इस राज्य के वातावरण, आबो हवा, इस जल जंगल जमीन को हमको शुक्रिया अदा करना चाहिए। और
यही तो सर हम कहते हैं बार बार कि जहाँ से हम लोग सोचना शुरू करते हैं वहाँ आप कार्य कार्य रूप देकर बैठ जाते हो। <laughs>
और जहाँ एक बात आई है किसानों की जो अभी चक्रवात को लेकर, और इस विषय पर हम भी हम लोग, हाँ बताइए बताइए बादल जी।
और कहना चाहेंगे सर। सर गढ़वा में सर बरडिया, कांडी और मझगांव प्रखंड है सर, जहां हम लोगों ने इंडोर्स किया था एफ सी आई को धान खरीद के लिए सर। एफ सी आई ने किसानों को एस एम एस करके धान मंगवाया सर, करीब आठ हजार बोरी धान है वहां, और दो तीन दिन से वर्षा हो रहा है और एफ सी आई खरीदा नहीं सर। उन किसानों का क्या दोष है सर?
कहाँ पर लोग धान मंगा लिया पर,
बरडीहा, कांडी और मझियाव सर,
अच्छा आप पर
आठ हजार बोरी है, है सर। दो तीन दिन से लगातार बारिश हो रही है सर, और किसान धान वहां भीग रहा है, किसानों का कोई दोष नहीं है सर। एफ सी आई के जो मैनेजर है वहां पर संबंधित लोग हैं, उन्होंने उनको एस एम एस करके धान मंगवाया सर। उन किसानों के सामने बड़ी बुरी हालत है, उनको आगे भी खेती करना है सर। इसको संज्ञान में लिया जाए सर उन किसानों को।
इसको इसको अभी मैं अभी डिस्कस करता हूँ। अभी चूंकि मंत्री जी ने खुद इस बात को कहा है, चूंकि एक गलती हम लोगों से हो चुकी है कि उसमें एफ सी आई को हम लोगों ने थोड़ा सा बाइकआउट कर दिया था, थोड़ा हटा दिया था, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत आई है। ठीक है, इसको अभी हम लोग ये पर देखते हैं,
सर वहाँ के सर मंत्री मिथिलेश ठाकुर जी गर्म भी हुए थे कि एफ आई आर कराएंगे सर, जो कराना कराइए लेकिन किसान को पैसे दिला दीजिए।
नहीं उसको अभी हम लोग करते हैं। और एस ओ आर के विषय में हम लोगों ने पहले ही निर्देश दे दिया है और उस पर मुझे बहुत जल्दी ही उसको रेक्टिफाई करके राज्य के समक्ष रखा जाएगा। इस विषय पर चीजें आगे बढ़ गई, मीटिंग वगैरह भी बड़ी तेजी से हो रही है, बहुत जल्द इस पर भी हम लोग इसको ठीक कर लिया जाएगा। तो इस तरीके से आ, सुख दुख के इस घड़ी में, इस चुनौती में हम सब लोग, काफी लोग काफी दुखी हैं, काफी चिंतित हैं, फिर भी हमें ये लड़ाई लड़नी ही पड़ेगी, इससे हम इनकार नहीं कर सकते हैं। चाहे हमारे हाथ टूटे या पैर टूटे या कुछ भी हो, लेकिन हमें चलता रहना होगा। और निश्चित रूप से एक दृढ़ संकल्प के साथ हम लोग, मैंने पहले भी कहा कि हाँ
चक्रवात वाला बोल रहे थे सर, चक्रवात वाला सर लाइन पूरा कर दीजिए।
हाँ चक्रवात वाला, इस पर हमारी अभी आज शाम को मीटिंग है। अभी भारत सरकार के साथ मीटिंग, हमारा डिजास्टर मैनेज डिजास्टर डिपार्टमेंट अभी मीटिंग पर ही बैठी हुई है और अभी उनका क्या गाइडलाइन आता है वो भी मैं देखूंगा, और उसके बाद हम लोग की एक अलग से शाम को मीटिंग होगी, उसके बाद इस पर हम लोग निर्णय लेंगे।
सर तीन दिन कंप्लीट लॉकडाउन लगा दिया जाए सर, ट्रेन वगैरह सब रद्द है सर, सब लॉकडाउन कर
ये सत्ताईस तक तो लॉकडाउन हम लोगों का पहले से ही है।
नहीं सर, संपूर्ण लॉकडाउन कर दीजिए सर, सुरक्षा सप्ताह वाला नहीं, संपूर्ण सर, एकदम मूवमेंट स्टॉप
चलिए इस विषय को देखते हैं। ये अभी हम लोग इस पर हम लोग हम लोग की बैठक है शाम को, इस पर हम लोग आगे निर्णय लेंगे।
sir. Sir
धन्यवाद, बहुत बहुत जोहार सबको। आप लोग सुरक्षित रहें, घर परिवार लोग सब लोग सुरक्षित रहें। हम लोगों ने भी बादल पत्रलेख जी, हमने भी काफी खेती किया है, हमारे यहाँ भी फसल बिक नहीं रहा है, बल्कि अब लोगों को बांटा जा रहा है। हमारी स्थिति तो और भी, मैं तो सबसे बुरा किसान हालत में से हो गया हूँ।
free sir आप सर सुना आप सर फ्री में तरबूज दे रहे हैं, लेकिन किसी कृषि मंत्री जी को भूल गए सर।
नहीं, वही तो, आप तो खुद ही कहाँ कहाँ के तरबूज खा रहे हैं। मुझे तो काफी पता, हमको खबर हो रही है कि आप सबका खेत।
कृषि मंत्री देगा सबको कि कृषि मंत्री।
लगातार इसकी संख्या में वृद्धि हुई है, जो कि स्पष्ट इस प्रेजेंटेशन के माध्यम से हो रहा है। नेक्स्ट प्लीज। इसी प्रकार से टीकाकरण के मामले में हम देख सकते हैं कि हमारे राज्य में अब तक कुल जो प्रथम डोज है वो बत्तीस लाख दस हजार नौ सौ छियालीस और कुल द्वितीय डोज छह लाख अस्सी हजार नौ सौ तीन और हेल्थ केयर वर्कर और फ्रंट लाइन वर्कर के फर्स्ट और सेकेंड डोज में हमारा परफॉर्मेंस।